मैं रामनिवास शाचार्य श्री कल्याण राजकीय कन्या महाविद्यालय सीकर। आज मैं आपको डॉक्टर अंबेडकर के राजनीतिक विचार, विचारों के बारे में बताऊंगा, चर्चा करूंगा। तो जो उनके मुख्य मुख्य राजनीतिक विचार थे वो इस प्रकार से हैं। नंबर एक, राज्य का स्वरूप। एक उदारवादी व्यक्तिवादी की भांति अंबेडकर व्यक्ति की प्रतिष्ठा में विश्वास करते थे। अहस्तक्षेप के सिद्धांत में विश्वास नहीं करते थे। एक समाजवादी की भांति वे राज्य को एक आवश्यक और उपयोगी संस्था मानते थे, परंतु वे उसे असीमित या अमर्यादित शक्तियों से विभूषित विभूषित नहीं करना चाहते थे। वे राज्य को सीमित या मर्यादित शक्तियां ही प्रदान करना चाहते थे। तो पहला उनका जो राज्य के स्वरूप को लेकर है वो ये विचार उन्होंने प्रकट किए राज्य का स्वरूप को लेकर। दूसरा है शासन प्रणाली का स्वरूप। अंबेडकर ने संसदीय शासन प्रणाली का समर्थन किया था। वे एक ऐसी शासन प्रणाली के पक्ष में थे जिसमें कार्यपालिका सक्षम होने के साथ उत्तरदायी और संवेदनशील हो, जो व्यवस्थापिका के निर्देशन और नियंत्रण में काम करे, जिसमें बहुमत अल्पमत के हितों की उपेक्षा न करे, जिसमें चेक एंड बैलेंस, अवरोध और संतुलन की व्यवस्था हो, जिससे विभाग एक दूसरे से स्वतंत्र रहते हुए एक दूसरे पर नियंत्रण रख सकें। तो उन्होंने यहाँ पर जो शासन प्रणाली है, संसदीय शासन प्रणाली का समर्थन करना चाहिए किया है, क्योंकि इसमें कार्यपालिका व्यवस्थापिका के प्रति उत्तरदायी होती है और इसमें चेक एंड बैलेंस वाली स्थिति भी होती है। सरकार के तीनों अंग एक दूसरे को संतुलित और नियंत्रित करते हैं। तो इस प्रकार से ये उन्होंने संसदीय शासन प्रणाली को पसंद किया था। वयस्क मताधिकार या फिर कहना चाहिए एडल्ट फ्रेंचाइज, बालिक मताधिकार। अंबेडकर का कहना था कि मताधिकार का सही अर्थ है अपनी खुद की ज़िंदगी, जायदाद और आज़ादी की हिफाजत करने का हक। अंबेडकर साहब का कहना था कि इंसान भले ही अनपढ़ हो, फिर भी वह समझदार होता है, वह अपना हित अच्छी तरह समझता है। केवल गरीबी की वजह से कोई अपने राज्य का प्रतिनिधि न चुन सके तो ये उसके साथ बड़ी बेइंसाफ़ी होगी। तो उन्होंने वयस्क मताधिकार का समर्थन किया। उसमें और कोई भेदभाव नहीं होना चाहिए, उसके कोई सामाजिक हो, उसके आर्थिक स्टेटस हो, सोशल स्टेटस हो, ऊंच नीच का कोई और कोई वो नहीं कि एक निश्चित आयु को प्राप्त कर लिया। जैसे पहले शिक्षित लोगों को ही मताधिकार था जो बहुत अच्छे संख्या में कुछ एक थे, पर यहाँ पर उन्होंने कि जो एक निश्चित आयु निर्धारित कर दी और वो चाहे किसी भी जाति धर्म का हो, सबको वो मताधिकार प्रदान करने की बात कही। अगला, व्यक्ति पूजा या हीरो वर्शिप से दूर रहना। अंबेडकर ने प्रजातंत्र में जनसमूह को व्यक्ति पूजा से दूर रहने का परामर्श दिया है। जॉन स्टुअर्ट मिल की चेतावनी का स्मरण करते हुए उन्होंने कहा है कि अपनी स्वतंत्रता को एक महान व्यक्ति के चरणों में समर्पित न करें जो तुम्हारी संस्थाओं को रोदने की सामर्थ्य रखता है। आयरिश देशभक्त ओ नील ने भी कहा है कि कोई पुरुष अपने सम्मान की कीमत पर आभारी नहीं हो सकता, कोई महिला अपने आबरू की कीमत पर आभारी नहीं हो सकती और कोई राष्ट्र अपनी स्वतंत्रता के मूल्य पर आभारी नहीं हो सकता। तो ये इस प्रकार से उन्होंने व्यक्ति पूजा या फिर कहना चाहिए हीरो वर्शिप से दूर रहने की बात कही। अगला, राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक प्रजातंत्र। डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि समानता के बिना स्वतंत्रता से बहुसंख्यक पर थोड़े व्यक्तियों की सर्वोच्चता स्थापित हो जाएगी और स्वतंत्रता के बिना समानता से व्यक्तिगत पेशकदमी की हत्या हो जाएगी। भाईचारे के बिना स्वतंत्रता और समानता को नैसर्गिक प्रवाह प्राप्त नहीं होगा। तो उन्होंने ये बहुत ही सुंदर बात कही और इस प्रकार से उन्होंने इन चीज़ों का एक अच्छा कहना चाहिए सामंजस्य बैठाने की बात कही कि समानता, स्वतंत्रता और भाईचारा, इस पर बहुत बल दिया। अगला, द्विदलीय व्यवस्था।
प्रजातंत्र की सफलता के लिए राजनीतिक दलों को प्राथमिक आवश्यकता मानते थे अंबेडकर साहब, परंतु वे एकदलीय व्यवस्था के खिलाफ थे। एकदलीय लोकतंत्र स्वेच्छाचारी होता है। स्वेच्छाचारिता चाहे सजातीय लोगों की हो या विजातीय, स्वाधीनता के लिए नास्तिकता होती है। यद्यपि वे बहुदलीय व्यवस्था का समर्थन करते थे, परंतु उनकी निजी पसंद द्विदलीय व्यवस्था ही थी, क्योंकि प्रजातंत्र में एक दल सत्ताधारी तथा दूसरा विरोधी पक्ष कहलाता है। विपक्ष के सुदृढ़ होने से ही लोगों के पास चुनाव के समय एक विकल्प उपलब्ध होता है। तो इस प्रकार से उन्होंने टू पार्टी सिस्टम को पसंद किया, लाइक किया और उसके ये निम्नांकित गुण बताए जो मैंने अभी उनका उल्लेख किया है। और अगला बिंदु पाकिस्तान का प्रश्न। अंबेडकर की रचना थॉट्स ऑन पाकिस्तान 1940 में प्रकाशित हुई, पब्लिश हुई, जिसमें उन्होंने ये सिद्धांत प्रतिपादित किया था कि भारत के हिंदुओं को शांति से जीने के लिए भारत के हिंदुस्तान और पाकिस्तान दो भाग कर देने चाहिए। उनका यह भी मानना था कि केंद्रीय शासन सशक्त करने के लिए भारत का विभाजन आवश्यक है, अन्यथा भारत की स्वाधीनता सदा संकट में रहेगी। उन्होंने यह भी सुझाव दिया कि पाकिस्तान बनाने से पहले पाकिस्तानी हिस्से के हिंदू तथा हिंदुस्तान के मुसलमानों की अदला बदली हो जानी चाहिए। उनका यह भी सुझाव था कि यदि विभाजन कांग्रेस की मजबूरी हो जाती है तो भारत में एक भी मुसलमान को रहने का हक नहीं होना चाहिए, क्योंकि इनके रहने से एक और विभाजन के लिए देश को तैयार रहना के लिए तैयार रहना पड़ेगा, तैयार रहना होगा। अगला, तटस्थ प्रशासन, न्यूट्रल एडमिनिस्ट्रेशन। डॉक्टर अंबेडकर का कहना था कि प्रजातंत्र में प्रशासन तटस्थ होना चाहिए, वचनबद्ध नहीं। उनकी निष्ठा संविधान और कानून के प्रति होनी चाहिए। वे सिविल सेवा में लूट प्रथा के विरोधी थे। उनका स्पष्ट मत था कि सत्तारूढ़ या शासकीय दल में परिवर्तन होने से प्रशासनिक सेवकों की अदला बदली नहीं होनी चाहिए, तो प्रशासन है वो न्यूट्रल हो। अगला, राष्ट्रभाषा एवं भाषाई राज्य, national language and linguistic state के बारे में उन्होंने कहा है कि अंबेडकर साहब स्वयं मराठी थे तथा आंग्ल भाषा पर भी उनका पूर्ण अधिकार था, फिर भी उन्होंने हिंदी भाषा को ही राष्ट्रभाषा माना। उन्होंने नेहरू जी को भी सुझाव दिया था कि वे प्रांतों का गठन भाषाओं के आधार पर न करें। वे भाषाओं को सांप्रदायिकतावाद का ही दूसरा रूप मानते थे। वे एक भाषा अनेक राज्य फार्मूले का समर्थन करते थे। तो इस प्रकार से उन, उनका राष्ट्रभाषा और भाषाई राज्य संबंधी विचार थे। राष्ट्रमंडल, कॉमनवेल्थ, अंबेडकर भारत के राष्ट्रमंडल से संबंध विच्छेद को उचित नहीं मानते थे। 1948 में उन्होंने कहा था कि भारत की तरह राष्ट्रमंडल को भी भारत के सहयोग की आवश्यकता है। औद्योगिक प्रगति के लिए तथा प्रतिरक्षा के लिए जितनी जल्दी मदद ब्रिटिश कॉमनवेल्थ से मिल सकती है, उतनी जल्दी और कहीं से नहीं मिल सकती। इसलिए राष्ट्रमंडल से संबंध विच्छेद करना भारत के लिए उचित नहीं होगा, रहेगा। तो अंबेडकर साहब ने कॉमनवेल्थ का समर्थन किया है और उसके लिए उन्होंने रीजनेबली कहना चाहिए लॉजिकली बातों को रखा, दृष्टिकोण को सामने रखा कि एक लंबा समय सब ये कॉमनवेल्थ के कंट्रीज़ हैं, उनमें एक जैसी शासन प्रणाली और भी कई, और दूसरी बात जितना आ, सेना के प्रतिरक्षा के लिए सामान, साजो सामान खरीदना है और है, कोई भी किसी भी प्रकार की औद्योगिक या तकनीकी या प्रौद्योगिकी कुछ भी जो आवश्यकता आदान प्रदान चीज़ों का करना है तो वो इन देशों से जितना जल्दी हो सकता है वो उतना और किस कहीं आप किसी दूसरे से लेना चाहोगे तो उसमें बड़ी दिक्कतें आएंगी, समय पर नहीं मिलेंगे, क्योंकि ये एक लंबे समय से हमारा प्रशासनिक जीवन है और है एक जैसा रहा है। तो उन्होंने कहा कि हमें राष्ट्रमंडल के साथ उस रहना चाहिए। अगला, राष्ट्रवाद, एकीकरण और राष्ट्र प्रेम, national nationalism, unification and national love. Doctor Ambedkar के राष्ट्रवाद, राष्ट्र प्रेम और देशभक्ति के संबंध में कुछ भ्रामक धारणाएं विद्यमान हैं, रही हैं, जिसका कारण अंबेडकर राष्ट्र की स्वाधीनता की तुलना में अस्पृश्य समाज, अनटचेबल सोसाइटी की सामाजिक स्वतंत्रता को अधिक प्राथमिकता देते थे। उन्होंने गोलमेज सम्मेलन में देसी राजाओं और जमींदारों का विरोध करने वाले अकेले प्रतिनिधि वो थे। उन्होंने स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देसी रियासतों को परामर्श दिया था कि उन्हें अपने प्रभुसत्ता भारतीय संघ में मिला देनी चाहिए। उनका स्वतंत्र रहकर संप्रभु राष्ट्र, उनका स्वतंत्र रहकर संयुक्त राष्ट्र संघ से मान्यता तथा सुरक्षा प्राप्त करने का विचार कल्पना लोक में रहने के समान है। तेरह दिसंबर 1946 में उन्होंने कहा था कि भले ही आज मुस्लिम लीग हिंदुस्तान के टुकड़े करने के लिए आंदोलन चला रही है, फिर भी एक ऐसा दिन भी उदित होगा जब वह महसूस करेंगे कि अखंड भारत ही हम सब के लिए हितकर है। और सबसे जो महत्वपूर्ण उनका जो बड़ा योगदान रहा, संविधान निर्माण, कंपोजिशन ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन। अंबेडकर ने संविधान निर्माण में निर्णायक भूमिका निभाई थी, जिसके कारण उन्हें आधुनिक भारत के संविधान के निर्माता की संज्ञा दी जाती है। संविधान के प्रारूप को संविधान सभा में विचाराधीन पेश करते हुए डॉक्टर अंबेडकर ने कहा था कि यह संविधान प्रत्यक्ष व्यवहार में लाने योग्य है, वह लचीला है, साथ ही शांति के दिनों में हो या युद्ध काल में हो, देश को एकता के सूत्र में बांधे रखने के लिए अत्यंत प्रभावशाली है और सक्षम है। यदि संविधान का सही प्रकार से अनुसरण नहीं किया जाए, नहीं हो पाया, तो यही कहना होगा कि दोष संविधान का नहीं है, बल्कि इंसान में बसे अवगुणों का है। तो इस प्रकार से उन्होंने संविधान को तैयार किया और संविधान में ये इस प्रकार से उन्होंने अपना पूरा जो दर्शन और देश का जो समग्र चिंतन, देश को संविधान के माध्यम से गरीब, अमीर, ऊंच नीच सारा सबका ध्यान रखते हुए उन्होंने ऐसा संविधान बनाया जिसका आज भी हिंदुस्तान ऋणी है। और ये उनका बहुत बड़ा योगदान रहा और देश को राजनीतिक रूप से एक एक बनाए रखने वाली सारी चीज़ें इसमें संविधान में शामिल हैं। और संविधान का मजबूत होना, उसके अनुसार चलना, देश का राजनीतिक रूप से मजबूत होना माना जाएगा। और आ, इसके साथ ही मैं आज यहीं मेरी वाणी को विश्राम देना चाहूँगा और आपने ध्यानपूर्वक सुना समझा, इसके लिए आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद।